आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम Dr. Madiha Hanif है। मैं एक कंसल्टेंट Dermatologist एंड कॉस्मेटोलॉजिस्ट हूँ और मैं Taj Medical Complex एंड दो तलवार क्लिफ्टन पे प्रैक्टिस कर रही हूँ आजकल। आज का जो हमारा मौजू है वो है चेहरे पे दाग धब्बे या झाइयाँ वगैरह, जो कि हमारे अमूमन क्लिनिक्स में जो है बहुत ज़्यादा बेशुमार तादाद में मर्द और ख़वातीन दोनों इस रीज़न की वजह से हमारे क्लिनिक में आते हैं। तो इसमें इसकी हम वजूहात पे सबसे पहले बात करेंगे। इसमें जो है वो सबसे पहले melasma आता है। melasma जो है वो मर्द और औरत दोनों को मुतासर करता है, लेकिन ज़्यादातर जो है वो उमूमन ये ख़वातीन में पाया जाता है। अच्छा, इसके अलावा जो है वो चेहरे पे दाग धब्बाइयों धब्बों की जो है वो एक और वजह हो सकती है, जैसे एक्नी है। एक्नी के बाद भी जो है वो चेहरे पे जो दाग धब्बे रह जाते हैं उसकी वजह से भी काफ़ी सारी ख़वातीन जो हैं वो मुश्किल का शिकार नज़र आती हैं, परेशान रहती हैं। तीसरी जो है वो ये वजह हो सकती है कि बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग सन एक्सपोजर जिनका हो तो उनके चेहरे पे भी दाग धब्बे बहुत ज़्यादा तौर पर नुमायाँ नज़र आते हैं। अच्छा, इसमें सबसे पहले जो है वो melasma की बात कर लेते हैं। melasma की जो है वो बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे पहले तो ये कि ये एक जेनेटिक कंडीशन है, ठीक है, ये जनरेशन में आ, चलती है। दूसरा ये कि इसके और भी बहुत सारे कॉजेज़ हो सकते हैं, जैसे आ, किसी को आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है तो उसकी वजह से भी melasma हो सकता है। दूसरा ये कि कोई हार्मोनल इम्बैलेंस जो है वो चल रहा हो तो उस वजह से भी melasma हो सकता है, या फिर कोई हार्मोनल ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स पिल इस्तेमाल की जा रही हों। और तीसरे नंबर पे ये कि ये ज़्यादातर ख़वातीन को प्रेगनेंसी में भी, हमल के दौरान भी हो जाता है। इसमें मैं सबसे पहले डो डोंट्स की बात करूँगी कि आपको क्या क्या इसमें नहीं करना चाहिए। ज़्यादातर जो है वो ख़वातीन होम रेमेडीज़ इस्तेमाल कर रही होती हैं, तो जिनमें सबसे ज़्यादा लेमन पाया जाता है, तो वो लेमन को बहुत सारी अज्जा के साथ मिलाकर इस्तेमाल कर रही होती हैं। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप बग़ैर डॉक्टर के मशवरे के लेमन इस्तेमाल ना करें। लेमन बेसिकली क्या करता है, लेमन में एक इंग्रेडिएंट होता है कुमरन्स, वो क्या करता है, वो सनलाइट के साथ जब मिलता है तो वो और pigmentation वर्स करवा देता है। दूसरे नंबर पे हमारे यहाँ बहुत आम तौर पे स्टीरॉइड्स और वाइटनिंग क्रीम्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, ओवर द काउंटर मेडिकेशंस हैं जो लोग बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं, तो उसमें जो है वो हाई कंटेंट ऑफ स्टीरॉयड होता है।
तो वो pigmentation दूर करने के बजाय उसके और बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं, जैसे चेहरे पे बहुत ज़्यादा बाल बालों का निकल आना। तो मैं ये सजेस्ट करती हूँ कि your face is very important तो बहुत सोच समझ कर कुछ भी अगर फेस पे अप्लाई कर रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर करें, डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर। बिल्कुल भी ऐसी creams over the counter medication use ना करें। अब मैं आती हूँ डोज़ की तरफ कि आपको क्या क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो आप अपनी हाइड्रेशन अच्छी करें। दिन में जो है वो आप आठ से बारह गिलास पानी ज़रूर पिएँ, ठीक है। ऐसे फ्रूट्स लें दिन में। अमेरिकन स्टडीज़ कहती हैं कि एटलीस्ट दिन में five fruits in a day आप ज़रूर यूज़ करें जिसमें high content of vitamin C, vitamin B complex ज़रूर मौजूद हो। तीसरे नंबर पे ये आएगा कि आपका जो एक्सपोजर है सन का वो आप लिमिटेड रखें। बारह से तीन बजे की जो धूप है वो इंतहाई बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, आप उसमें जो है वो ना निकलें तो बेहतर है। और अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है निकलना तो प्रिकॉशनरी मेजर्स लेकर निकलें, जैसे सन ब्लॉक लगाएं, वाइड ब्रिम हैट यूज़ करें, हाथों पे ग्लव्स वगैरह पहनें। दूसरा ये कि आप सनस्क्रीन जो यूज़ कर रही हैं वो बहुत मैटर करती है। सनस्क्रीन्स वो यूज़ करें जिसमें जो फ़िज़िकल सनस्क्रीन्स हों, जिसमें टाइटेनियम ऑक्साइड, ज़िंक ऑक्साइड वगैरह हो और जिसका एस पी एफ फैक्टर फिफ्टी से अबव हो, तो आप ऐसी सनस्क्रीन्स जो है वो यूज़ करें। और इसके अलावा जो है हमारे पास melasma और पिगमेंटेशंस की कुछ मेडिसिन्स हैं जो कि हम प्रिस्क्राइब करते हैं। एक बहुत पूरी लंबी लिस्ट है जिसमें हाइड्रोक्विनोन है, एज़ेलिक एसिड है, इसके अलावा और हमारे पास प्रोसीजर्स हैं, मीज़ोथेरेपी चल रही है आजकल, केमिकल पीलिंग है, ठीक है, लेज़र से भी जो है वो आजकल pigmentation और melasma का ख़ात्मा किया जा रहा है। तो बहुत सारे हमारे पास ऑप्शंस हैं। दूसरा ये कि आप अपना एक रेगुलर में सीबीसी ब्लड चेक ज़रूर करवाएं, कहीं iron deficiency anaemia, B twelve या फोलिक एसिड डेफिशिएंसी तो नहीं चल रही, उसकी वजह से भी बाज़ दफ़ा जो चेहरे पे जो है वो दाग धब्बे और झाइयाँ जो है वो निकल आते हैं। इसके अलावा ये है कि आप अपनी डाइट को जो है वो अच्छा रिप्लेसमेंट करें with good healthy good diets and with good vitamins, with good vitamin, with high content of vitamin C and B complexes. अच्छा, इसमें जो है वो एक और फैक्टर ये है कि आप अपनी लाइफ स्टाइल इम्प्रूव करें हेल्दी डाइट के साथ और अपनी नींद पूरी लें। कम से कम आठ से दस घंटे की नींद जो है वो हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है अगर आप अपनी स्किन को बहुत ज़्यादा फ्रेश एंड ग्लोई देखना चाहते हैं।
आखिर में मैं यही करूँगी कहूँगी कि improve your life style and slowly move towards your dream complexion. अगर आपको मेरी मज़ीद वीडियो देखनी है तो आप oladoc के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर मेरी अपॉइंटमेंट चाहिए तो थ्रू oladoc या वॉक इन अपॉइंटमेंट भी आप मेरी ले सकते हैं मेरे दोनों क्लिनिक से। Thank you, शुक्रिया।
पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।